मैं देख रहा था कि अचानक अपने भाश्रों को आगे वढ़ाते वढ़ाते नेता प्रित्पक्स उस दिन बाद में कुछ ऐसे मुद्दों पे आ गए जिनका बजड़ से संब्धा बहुत वास्तार रहा हो या न रहा हो और कुछ ऐसे बातों को इस सदन में कहने लग गए थे जिसका खाम्याजा प्रदेश अधीत में बहुत भोग चुका है आज से उभर चुका है प्रदेश वो तरपदेश आज एक नई दिसा के ओर बढ़ रहा है लेकिन उनके भासन से मुझे दुस्यंत कुमार की पंतियां याद आ गई कि कैसे मंजर सामने आने लगे हैं और गाते गाते लोग छिलाने लगे हैं भासन बजट पर केंद्रित होते तो लोग मानते जो भी रहा होगा मैं खैर उस पर आओंगा भी लेकिन बजट पर भासन केंद्रित होता क्योंकि प्रोशिटिंग का हिस्सा बनेगा और यद्दिपी हमारे भारतिय संस्कृति तो इस बात को मानती है कि सब्द ब्रह्म है हम जो बोलते हैं और नश्ट नहीं होता है और फिर यहाँ पर जो कुछ बोलते हैं वो बिदान सभा की प्रोशिडिंग का हिस्सा बनेगा जब तक हमारा लोग तंत्र है तब तक यहाँ की दिवारों में यहाँ की लैबरी का हिस्सा होगा और आने वाली पीडी को निरंतर उन सब बातों की तरफ सोचने के लिए मजबूत करेगा कि कैसे लोगों ने क्या बात कब कही थी और इसलिए जब हम बोलते हैं तो बहुत सोच समझ करके हम लोगों को बातों को सदन में रखना चाहिए जो वर्तमान के लिए भी भावी पीडी के लिए भी एक मार्ग दरसिका के रूप में काम आ सके और इसी दिश्चे मैं कह रहा था जैसे नेता प्रतिपक्स ने एक बात और कहे कि उन्हों ने अपने समय में बेसिक सिक्सा परिश्चत की स्कूलों का दोरा किया और एक बच्चे से उन्हों ने पोच्छा कि मुझे पैचानते हो तो उसने कहा कि हां राहुल गांदी है भूले बाले होते हैं लेकिन मन के होते हैं सच्चे हैं जो बोला होगा बहुत सो समझ के ही बोला होगा फरक बहुत ज्यादा नहीं है फरक क्यों यह है कि राहुल गांदी जी देश के बाहर देश की बुराई करते हैं और आप उत्तर ब्रदेश के बाहर उत्तर ब्रदेश की बुराई करते हैं उत्तर ब्रदेश में जो कुछ भी हुआ है हमने कभी नहीं का कि हमी ने किया सब ने किया चार बार समाजवादी पार्टी को भी प्रदेश में सासन करने का उसर प्राप्त हुआ बहुचन समाजवादी पार्टी को भी हुआ कॉंग्रेस ने लंबे समय तक प्रदेश में सासन किया भारती जन्ता पार्टी को भी चौती बार सत्ता में रहने का उस्सर प्राप्त हुआ है हर एक ने अपने अपने समय में कुछ नो कुछ नया किया है करने का प्रियास किया है अलग विसे परिणाम के आए और परिणाम वही लह सकता है जो समस्या पर कम समाधान पर ज्यादा जोड़ देगा